एक फरवरी को बजट पास हो चुका है। तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं कि क्या होता है बजट और इस बार के बजट यानी तेईस चौबीस के बजट में क्या विशेष है जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो मैं हूं आपका आपका अपना गौरव सर और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म gyanxp पर। तो चलिए शुरू करते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक। जैसा कि आपको पता है ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हम लोग का सुभाष बैच भी चल रहा है mts के लिए, ये आपके सामने टाइमिंग है। आइए सीधा हम आते हैं अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए आज की क्लास में। देखा जाए तो आज का समय है आपका दो फरवरी और एक फरवरी को यानी बुधवार को भारत सरकार द्वारा वित्त बजट को क्या कर दिया गया, पास कर दिया गया है। ये देखा जाए तो मोदी सरकार की जो दूसरी कार्यकाल की आखिरी पूर्ण बजट है। आप पूछेंगे कि ऐसा क्यों है, तो इसका कारण यह है क्योंकि इस बार दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन होने वाला है और इस बार जो बजट पास हो रहा है उसके बाद जो अगला बजट आएगा वो अंतरिम बजट के नाम से जाना जाता है। तो क्या होता है अंतरिम बजट, इसका मैं अलग से वीडियो बना करके आपको बता दूंगा। तो दो हज़ार तेईस में बजट पेश कर दिया गया है तेईस चौबीस के उद्देश्य से। और क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था के समग्र विकास के लिए इस बजट को पास किया गया है। देखा जाए तो दो हज़ार चौबीस के आम चुनाव से पहले इनका आखिरी पूर्ण बजट है, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। इसके अलावा अगर बात करें तो जो आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार तेईस की रिपोर्ट के अनुसार यह बताया जा रहा है कि जो भारत की जीडीपी है वो छह से बढ़ करके छह दशमलव आठ प्रतिशत के बीच में बढ़ने की उम्मीद है। और एक बड़ी अर्थव्यवस्था के लिए यह एक बड़ी बात है कि दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था बन सकती है। अगर जो आर्थिक सर्वेक्षण ने जो रिपोर्ट बताया है, अगर इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ग्रोथ करें तो जो विश्व की जो बड़ी अर्थव्यवस्था है उसमें से सबसे तेजी से ग्रोथ करने वाली अर्थव्यवस्था हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था बन सकती है। अब देखते हैं कि जो कल बजट पास हुआ था तो उसमें क्या-क्या महत्वपूर्ण हुआ है जहां पे हमें पढ़ना है, और ये उन लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण है जो कि हमारे अर्थव्यवस्था के बारे में जानना चाहते हैं, एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो, तो ये सभी के लिए वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। पहला महत्वपूर्ण आपका बजट पास किया गया है एग्रीकल्चरल क्रेडिट टारगेट को लेकर के। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपने बजट भाषण में कहा कि पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन पर ध्यान देने के साथ कृषि ऋण लक्ष्य को भी क्या किया है, बीस लाख करोड़ रुपए दिया जाएगा इनको बढ़ा करके, ठीक है। यानी कि एग्रीकल्चरल क्रेडिट टारगेट के तहत जो पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन के लिए जो कृषि ऋण का लक्ष्य रखा गया है वो बढ़ा करके कितना कर दिया गया है, बीस लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है। ये यहाँ पे आपका डेटा भी याद रखिएगा क्योंकि कई बार आपके एग्जाम से डेटा पूछा जा सकता है कि एग्रीकल्चरल क्रेडिट टारगेट के लिए कुल कितना रखा गया है, तो बीस लाख करोड़ रुपए रखा गया है।
रेलवे की देखा जाए तो रेलवे में इस बार एक विशेष हुआ है कि रेलवे के लिए कुल 2.40 लाख करोड़ रुपए की पूंजीगत परिव्यय का प्रावधान किया गया है। और बात किया जाए तो अभी तक के इतिहास में रेलवे के लिए यह सबसे बड़ा बजट है, जो कि 2013-14 के अगर रेलवे बजट का देखा जाए तो उसका लगभग आपका कितना है ये, तो उसका लगभग ये 9 गुना है, ठीक है। यानी रेलवे का सबसे बड़ा बजट अभी तक का इतिहास में 2.4 लाख करोड़। इसके अलावा एक और योजना पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना, पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना ये एक महत्वपूर्ण योजना है। किस लिए लाया गया है यह, यह योजना? तो जब परंपरागत कारीगर होते हैं और शिल्पकार होते हैं उनकी सहायता के लिए यह योजना लाई गई है और घोषणा की गई कि उन्हें एमएसएमई मूल्य श्रृंखला के साथ एकीकृत करते हुए अपने उत्पादों की गुणवत्ता, पैमाने और पहुंच में सुधार करने में क्या करेगा, सक्षम बनाएगा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है इस वर्ष के लिए आपका पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना। यह आपके परम परंपरागत कारीगर और शिल्पकारों के लिए लाया गया है, जिससे कि उनके गुणवत्ता गुणवत्ता पैमाने इत्यादि तक पहुंच को सुनिश्चित किया जा सके। उसके अलावा ये भी आपके एक बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये काफी पहले से ही चर्चा में आ रहा था, एकलव्य मॉडल आधारित आवासीय विद्यालय। तो एकलव्य मॉडल आधारित आवासीय विद्यालय क्या है? जैसा कि आपको पता है कि जो जनजातीय क्षेत्र के बच्चे हैं, आदिवासी क्षेत्र के बच्चे हैं, उनके लिए लाया गया है एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय। तो इसको भी इस बजट में शामिल किया गया और इसके तहत उन्होंने कहा कि घोषणा की है कि अगले तीन वर्षों में केंद्र साढ़े तीन लाख आदिवासी छात्रों की सेवा करने के लिए 740 स्कूलों के लिए कितना अड़तीस हजार शिक्षकों की और सहायक कर्मचारियों को भर्ती की जाएगी। तो यह आपके लिए एक महत्वपूर्ण बजट के अकॉर्डिंग न्यूज भी है। यहाँ से एग्जाम में एक प्रश्न भी पूछा जा सकता है। और यह की घोषणा कर दी गई कि अड़तीस हजार शिक्षकों और सहायक कर्मचारियों की भर्ती भी आने वाली है अगले तीन साल के अंदर। तो इसके लिए आप लोग बिल्कुल तैयार हो जाइए और अभी से अपनी पढ़ाई बिल्कुल फोकस कर दीजिए कि मुझे हर हालत में लेना है। और यह देखा जाए तो एक सेंटर का स्कूल होगा और सेंटर के स्कूल में अगर आप चले जाते हैं तो एक बहुत अच्छी बात होती है। तो अगले तीन वर्ष में कितना, साढ़े तीन लाख आदिवासी छात्रों के लिए, ठीक है, कितने स्कूलों में, तो 740 स्कूलों में, और कितने शिक्षकों के लिए, तो अड़तीस हजार शिक्षकों और सहायक कर्मियों की भर्ती की बात की गई है। तो सारा डेटा आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो सभी डेटा को आप तैयार रखिएगा। इसके अलावा अंत्योदय जो योजना चल रहा था जिसके तहत कोविड नाइन्टीन जब शुरू हुआ था और उसके बाद जो गरीब परिवार थे जिन, जिनको राशन दिया जा रहा था, उनका राशन एक वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया, यानी कि जो मुफ्त में राशन देने की व्यवस्था थी पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत, उसमें लगभग दो लाख करोड़ रुपए का पूरा खर्च केंद्र सरकार उठाएगी और उसे एक वर्ष के लिए और क्या कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो गया आपका, यानी कि अभी तक जो दो हजार बीस इक्कीस से जो चालू हुआ था आपका, इसको लॉकडाउन को ध्यान में रखते हुए, कोविड काल को ध्यान में रखते हुए, तो पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना को एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया और उसके लिए कुल कितना व्यय खर्च, कुल कितना खर्च किया जा रहा है, तो कुल दो लाख करोड़ रुपए का खर्चा उठा रही है, पूरी खर्चा केंद्र सरकार के द्वारा ही उठाई जाएगी। एक बड़ी बात है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत बहुत ही अच्छी बात की गई है इस बार की बजट में, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी, जो कि बच्चों और किशोरों के लिए एक नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना की जाएगी, ठीक है, ताकि भौगोलिक भाषाओं, शैलियों और स्तरों पर गुणवत्तापूर्ण पुस्तकों की उपलब्धता और उपकरण अज्ञेय पहुंच को सुगम बनाया जा सके। तो ये इस बार के बजट के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण और अच्छा निर्णय लिया गया है, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी, जो कि बच्चों और किशोरों के लिए इसकी स्थापना की जा रही है, जिससे कि वो भौगोलिक भाषाओं, शैलियों और स्तरों तक क्या हो सके, शैलियों के स्तरों तक क्या हो सके, वहां पे उनकी पहुंच प्रदान की जा सके। तो बहुत ही अच्छी बात है नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी। इसके अलावा देखा जाए तो डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल टूरिज्म, यह एक अच्छी बात की गई है। क्या है डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल टूरिज्म, जिसमें घरेलू और अंतरराष्ट्रीय पर्यटन के लिए संपूर्ण पैकेज के रूप में विकसित किए जाने के लिए चैलेंज मोड के माध्यम से 50 पर्यटन स्थलों का चयन किया जाएगा। यानी कि जो बताया गया है, यह बोला जा रहा है कि जो पर्यटन के लिए आप कहीं और जाते हो, इससे अच्छा तो भारत में ही घूमो, इससे भारत का विकास भी होगा और पर्यटन विभाग को भी क्या होगा, इससे काफी सहायता मिलेगी। तो इसी वजह से कुल 50 पर्यटन स्थलों का चयन किया गया है और उसका पूर्ण रूप से क्या किया जा रहा है, विकास किया जा रहा है, उसको विकसित किया जा रहा है, ठीक है, जिसमें आपको संपूर्ण पैकेज मिलने वाला है, जैसे कि आप वहां पे कैसे जाओगे, वहां पे रहने की व्यवस्था, ठहरने की व्यवस्था, खाने पीने की व्यवस्था, यानी कि संपूर्ण पैकेज आपको मिलेगा। और इसके लिए 50 पर्यटन स्थलों का क्या किया जा रहा है, चयन किया जा रहा है। एमएसएमई के लिए क्रेडिट गारंटी, ये क्या है, कॉर्पस में 90,000 करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा, जो 2 लाख करोड़ रुपए के अतिरिक्त संपार्श्विक मुक्त क्रेडिट कार्ड की अनुमति देगा, जो 1 अप्रैल 2023 से क्या हो जाएगा, प्रभावी हो जाएगा। यानी एमएसएमई के लिए जो क्रेडिट गारंटी दी जा रही है, एमएसएमई क्या होता है, जो सूक्ष्म उद्योग, सूक्ष्म और लघु उद्योग की बात की जा रही है, उनके लिए क्रेडिट गारंटी की व्यवस्था की गई है, जिसका कुल कितना होने वाला है, 2 लाख करोड़ रुपए इसके लिए दिया जा रहा है और यह आपका 1 अप्रैल 2023 से प्रभावी होने वाला है, जिससे कि क्या होगा, भारत में जो स्टार्टअप है उनको विकास करने का और अच्छा माहौल मिलेगा और वहां पे और ज्यादा ध्यान दिया जाएगा। जैसा कि पता है आपको 2014 से जब से गवर्नमेंट आई है तब से सबसे ज्यादा फोकस कर रही है कैपिटलिज्म पे, पूंजीवाद पे फोकस सबसे ज्यादा कर रही है। और इसीलिए इसको देख रहे हैं कि जब से आई है तो भारत में एक चीज सबसे बेहतर हुआ है कि लगभग 1500% से ज्यादा स्टार्टअप कंपनियों की वृद्धि हुई है और यह भारत के लिए एक बड़ी बात है। और 1500 स्टार्टअप कंपनी, 1500% स्टार्टअप कंपनियों में वृद्धि कर समझ सकते हैं कि एक स्टार्टअप कंपनी अगर 10 लोगों को जॉब देती है तो अगर मान लीजिए 50 से 60 हजार स्टार्टअप कंपनी हो गई है तो कितने लोगों को जॉब देंगी। तो ये चीज इसका एक मॉडल बहुत ही अच्छा मॉडल है। अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षुता योजना, ये क्या है आपका कि 3 वर्षों में 47 लाख युवाओं को सहायता प्रदान करने के लिए एक अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षुता योजना का क्या किया गया है, शुभारंभ किया गया है और इसके तहत प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण शुरू किया जाएगा। तो यह भी एक महत्वपूर्ण योजना है, अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षुता योजना, जो कि 3 वर्षों में 47 लाख युवाओं को सहायता प्रदान करेगा। और भारत के लिए अगर इतने लाख युवाओं को सहायता प्रदान किया जाए तो इससे जो बेरोजगारी बढ़ी हुई है उसमें आपकी बड़े लेवल पे कमी देखने को मिल सकती है। बाकी तो अब आगे जाने की क्या होगा, लेकिन बजट तो इस बार का काफी अच्छा है। जो लोग एक उम्मीद लगा के चल रहे थे कि इस बार के बजट में कुछ अच्छा होगा और उसके अकॉर्डिंग उन्होंने बजट में कुछ अच्छा किया भी है। खास तौर पे इस बजट में जो आपके गरीब वर्ग, मध्यम वर्ग और आपका अपर वर्ग सबको ध्यान में रखते हुए इस बार का बजट लाया गया है, जो कि एक अच्छा बजट कहा जा सकता है। फिर देखिए ऐप डेवलपमेंट के लिए जो एप्लीकेशंस होते हैं, आपके मोबाइल एप्लीकेशंस जो एप्लीकेशन चलाते हो, उनके डेवलपमेंट के लिए 100 लैबों की स्थापना की जा रही है। क्या आपकी ऐप डेवलपमेंट के लिए 100 लैबों की स्थापना की जा रही है। इंजीनियरिंग संस्थानों में 5G सेवाओं का उपयोग करने के लिए कर ऐप विकसित करने के लिए 100 प्रयोगशालाएं स्थापित की जाएगी, जिससे कि आपका क्या हो जाएगा, उसी लैब के साथ smart classroom, precision farming, intelligent transport system और हेल्थ केयर जैसे एप्लीकेशन का भी क्या किया जाएगा, विकास किया जाएगा, जिससे कि आपका इस समय सबसे ज्यादा ऑनलाइन पे काफी फोकस किया जा रहा है हर सेक्टर में, आपका एजुकेशन सेक्टर हो या फिर हेल्थ सेक्टर हो।
हर सेक्टर फोकस किया जा रहा है। तो इस वजह से आपके 100 लैबों की स्थापना की जा रही है, जिससे कि भारत में जो ऐप डेवलपमेंट का जो है वो बेहतर तरीके से आगे बढ़ सके। आपको पता है कि इसमें जितने भी एप्लीकेशन आप यूज करते हो, मैक्सिमम एप्लीकेशन आपके इंडिया के ना होकर के बाहर के एप्लीकेशन होते हैं। तो इसी वजह से इस पे फोकस किया जा रहा है कि भारत खुद अपने आप में आत्मनिर्भर हो सके और भारत कुछ मामलों में आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ता भी जा रहा है और ये इस बार की योजनाएं काफी बेहतर रही है। एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेजों की भी स्थापना की बात की गई है। जैसा कि आपको पता है 2014 में एक सौ सत्तावन मेडिकल कॉलेजों की स्थापना हुई थी, लेकिन उसके साथ ही एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेजों की स्थापना किए जाएंगे और दो हज़ार सैंतालीस तक जो सिकल सेल एनीमिया जो रोग है उसको खत्म करने की मिशन को भी शुरुआत किया गया है, जिसमें जागरूकता पैदा की जाएगी और प्रभावित आदिवासी क्षेत्रों के लिए सात करोड़ लोगों की सार्वभौमिक जांच की जाएगी। तो एक बढ़िया है। पीएम आवास योजना, जैसा कि आपको पता है पीएम आवास योजना काफी एक चर्चित योजना है और इसके तहत जो आपके गरीब परिवार हैं उनको अपना मकान देने की वादा किया जाता है और काफी लोगों को मकान दिया भी गया है। इस योजना का काफी लोगों को लाभ मिला है। इसीलिए इस बार भी इस योजना में क्या किया गया है, कुल छाछठ प्रतिशत बढ़ा करके बजट में उन्यासी हजार करोड़ रुपए से अधिक का इसमें निवेश किया गया है। एक तरह से कह सकते हैं कि एक ऐसा योजना है जो कि दोनों तरह से बढ़िया है। अगर योजना आगे बढ़ता है तो जिनका कोई अपना मकान नहीं है उनको मकान भी मिल रहा है और 2024 में चुनाव है तो उसके लिए भी बेहतर है, कम से कम इतने लोग तो बिल्कुल आपके बीजेपी को वोट देने वाले हैं। तो एक ऐसा योजना है ये जो कि राजनीतिक यानी पॉलिटिक्स को देखे तो ये भी इसमें भी ध्यान देता है और गरीबी को भी दूर करता है, ठीक है नहीं, एक तीर दो निशान का काम कर रहा है ये। शहरी अवसंरचना विकास कोष, प्राथमिकता क्षेत्र के ऋणों में आई कमी का उपयोग करके शहरी अवसंरचना विकास कोष बनाया जाएगा। जो प्राथमिकता क्षेत्र के ऋणों में जो कमी आई है उनका उपयोग करके शहरी अवसंरचना विकास कोष की स्थापना की जाएगी। गोवर्धन योजना ये एक महत्वपूर्ण योजना होने वाली है इस वर्ष के लिए, जिसमें दस हजार करोड़ रुपए की कुल निवेश से गोवर्धन योजना के तहत 500 नए कचरे से संपदा संयंत्र स्थापित किए जाने हैं। यानी कि जो कचरा जो आप लोग फेंकते हो उसी का यूटिलाइज किया जाएगा और उसके तहत आगे कार्यक्रम किए जाएंगे। तो इसी को क्या नाम दिया गया है, गोवर्धन योजना। ये क्या है, जैव कच्चा माल संसाधन केंद्र। इसमें क्या है आपका दस हजार जैव कच्चा माल संसाधन केंद्र स्थापित किए जाएंगे, जिसके तहत राष्ट्रीय स्तर का वितरित सूक्ष्म उर्वरक और कीटनाशक विनिर्माण नेटवर्क बनेगा। जो जैव कच्चा माल संसाधन केंद्र की स्थापना करने की बात की गई है और उसके तहत आपका सूक्ष्म उर्वरक और कीटनाशक विनिर्माण नेटवर्क की स्थापना की जाएगी इत्यादि ये सारी चीजें हैं आपके, ठीक है।
अगर रक्षा बजट की बात किया जाए तो इस बार रक्षा बजट को भी बढ़ाया गया है और कितना कर दिया गया है, 6.2 लाख करोड़ रुपए इतना बजट कर दिया गया है। अगर पिछले साल से देखा जाए तो इस बार 16% ज्यादा इसमें बढ़ोतरी की गई है और इसमें आपकी जो पेंशन इत्यादि दिए जाते हैं उनको भी इसमें शामिल किया गया है, जो काफी इस समय बढ़ चुका है, ठीक है। टॉप शिक्षण संस्थानों में एआई के लिए 3 केंद्र बनाए जाएंगे। लक्ष्य होगा make AI in India, make AI work for India. जैसे मेक इन इंडिया और मेड इन इंडिया आपका चल रहा था, वैसे ही अब एआई के लिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए आपके जो टॉप के शिक्षण संस्थान है वहां पे 3 केंद्र बनाए जा रहे हैं और उनकी थीम क्या रहेगी, उनका लक्ष्य क्या रहेगा, मेक एआई इन इंडिया तथा make AI work for India. ये आपका क्या रहने वाला है, इसी टैगलाइन के तहत आपका 3 टॉप जो शिक्षण संस्थान है उसमें 3 केंद्र बनाए जा रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के। महिला सम्मान बचत पत्र की शुरुआत 2 साल तक 2 लाख जमा कर सकेंगे महिलाएं। यानी क्या किया गया है, महिला सम्मान बचत पत्र की शुरुआत की गई है और इसमें 2 साल तक महिलाएं 2 लाख रुपए जमा कर पाएंगे। इसके तहत और क्या महत्वपूर्ण हुआ है, ये एक चीज बहुत अच्छी बात हुई है कि जो वरिष्ठ नागरिकों के लिए जो बचत योजना था उनकी जो अधिकतम सीमा 15 लाख रुपए थी उसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, 30 लाख रुपए कर दिया गया है। तो ये एक बेहतर और महत्वपूर्ण है हमारे लिए। मासिक आय योजना, जो मासिक आय योजना के लिए एमआईएस जो खुलता था एकल खाते, उसकी जो अधिकतम जमा सीमा थी वो 9 लाख रुपए कर दी गई है। पहले कितना थी, 4.5 लाख थी, ठीक है। और युगल खाते की जो अधिकतम सीमा कर दी गई है वो आपकी 15 लाख कर दी गई है। यानी कि जो एकल खाते अगर जो आप मंथली बेस पे खोलते थे सेविंग अकाउंट के लिए जो 4.5 लाख था, अब अधिकतम आप उसमें 9 लाख जमा कर सकते हो। और अगर आप ज्वाइंट खाता खोलते हो तो वह आपका 15 लाख रुपये कर दिया गया है। और इसके आगे एक और क्या महत्वपूर्ण हुआ है, 50 नए एयरपोर्ट बनाए जाएंगे। तो आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है कि कितने नए एयरपोर्ट बनाने का बजट पास किया गया है, तो कुल कितने 50 नए एयरपोर्ट बनाए जाएंगे। और ई न्यायालय परियोजना की स्थापना भी की जाएगी। ई न्यायालय क्या है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक रूप से, यानी कि जो आप हमेशा जाते हो वहां पे देख रहे हो कोर्ट रूम में जाते हो, हर चीज ऑफलाइन मोड में होता है, तो इसको भी ऑनलाइन मोड में लाने की प्रक्रिया चालू हो गई है। और आपको पता है कि पिछले 6 महीने पहले एक न्यूज आया था कि कौन सा आपका कोर्ट था गुजरात का, जिसे कि हम ई कोर्ट के रूप में बात कर रहे थे, ठीक है।
पैन कार्ड कारोबार में पहचान का आधार बनेगा, यानी कि अब जो केवल आपका पैन कार्ड है, अगर आप बिजनेस में हो, व्यापार में हो, तो वही आपका एक क्या करेगा, पहचान का आधार बन जाएगा। पैन कार्ड के तहत आप काफी सारी चीजें कर सकते हो। प्रदूषण करने वाले जो वाहन है उनको बदलना पर्यावरण हितैषी बनाने के लिए वाहन स्क्रैपिंग नीति के लिए की योजना ला दी गई है। यानी कि अब आपके जो वैसे वाहन जो बहुत ज्यादा पॉल्यूशन करते हैं उनको क्या कर दिया गया है, उनको लिए एक अलग नीति की बात की गई है और वैसे जो वाहन होंगे उसको स्क्रैप कर दिया जाएगा, यानी कि उन्हें तोड़ दिया जाएगा, वो वाहन फिर आपके सड़क पर चलने लायक नहीं रहेंगे। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 की शुरुआत हो गई है। यानी अभी तक आपको पता है कि कौशल विकास योजना भारत की एक काफी महत्वाकांक्षी योजना है और इसके तहत काफी बच्चों को इसका लाभ मिला है। तो इसका, इस योजना का 4.0 अब शुरू हो चुका है, ठीक है। अगर देखा जाए तो व्यक्तिगत आयकर जो पहले पांच लाख रुपए थी अब उठा करके सात लाख, यानी कि सात लाख की आमदनी तक अब आपको कोई भी इनकम टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। और यह मिडिल क्लास के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण नियम लाया गया है कि जो पहले पांच लाख पे टैक्स चालू हो जाता था अब उसकी सीमा बढ़ा करके सात लाख रुपए कर दी गई है। लेकिन जब सात लाख से ऊपर बढ़ेंगे, अगर आपकी आय होगी तो फिर आपको टैक्स देना पड़ेगा। अब हम देखते हैं कि इस बजट के तहत क्या सस्ता हुआ है और क्या महंगा हुआ है। तो आइए देखते हैं सस्ता क्या क्या हुआ है। कुछ मोबाइल पार्ट्स पर कस्टम ड्यूटी में क्या कर दिया गया है, राहत दिया गया है। और जब कस्टम ड्यूटी कम हो जाएगा तो कीमत क्या होगी, कीमत भी कम हो जाएगी, यानी मोबाइल पार्ट्स जो है वो आपके सस्ते होने वाले हैं। इसके अलावा जो इलेक्ट्रिक कार होंगे, इलेक्ट्रिक जो गाड़ियां हैं वो सस्ती होंगी। इस समय पता है कि सबसे ज्यादा गवर्नमेंट किस पे फोकस कर रही है, पर्यावरण पे फोकस कर रही है, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल दोनों पे ही। और उसमें अगर आपकी इलेक्ट्रिक कारें की, इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बात किया जाए तो एक महत्वपूर्ण रोल निभा रहे हैं, क्योंकि उनसे पॉल्यूशन ना के बराबर होता है, ठीक है। तो इसलिए इलेक्ट्रिक कारें जो है, इलेक्ट्रिक जो गाड़ियां हैं उनकी सस्ती होगी। लिथियम आयन बैटरी के आयात पर भी कस्टम ड्यूटी में क्या कर दिया गया है, छूट कर दिया गया है। तो जो लिथियम आयन की जो बैटरी है वो भी क्या हो जाएगी, आपकी सस्ती हो जाएगी। टीवी सस्ता होने वाला है, यानी कि आप खूब टीवी देखिए। आपको पता है कि अब ये कर दिया गया कि जितने भी न्यूज चैनल है उस पर मिनिमम आधे घंटे के आसपास आपकी न्यूज आने चाहिए पर डे। और कुछ ऐसे भी न्यूज चैनल की शुरुआत की, कुछ ऐसे भी चैनल की शुरुआत की गई है गवर्नमेंट के द्वारा जहां पे आपकी पढ़ाई से रिलेटेड भी वीडियो आएंगे। तो आपकी टीवी भी सस्ती कर दी गई है। क्यों? क्योंकि इस पे इंपोर्ट ड्यूटी क्या हो गया, कम हो गया है। इसके अलावा इलेक्ट्रिकल सामान भी सस्ता होगा। टेलीविजन का ओपन सेल कल पुर्जों पर सीमा शुल्क घटा करके ढाई प्रतिशत कर दिया गया है और इसी वजह से आपके सारी चीजें क्या हो गई है, सस्ती हो गई है। मोबाइल पार्ट्स मैं पहले ही बता चुका हूं आपका। लैब निर्मित जो हीरे हैं, हीरे के सीट्स पर कस्टम ड्यूटी में छूट हो गई है, तो ये भी आपका सस्ता होने वाला है। रबड़ जो है वो भी सस्ता होने वाला है। ऑटोमोबाइल सस्ते होने वाले हैं।
खिलौने और साइकिल आपके सस्ते होंगे, लेकिन उन खिलौनों की बात हो रही है जो इंडिया में बनेंगे, लेकिन जो आयातित खिलौने होंगे जिनका कि हम क्या करेंगे, इंपोर्ट कर रहे हैं, वो चीजें, वो खिलौने आपके महंगे रहेंगे। तो आप कई जगह देखेंगे कि आपका खिलौने महंगे दिखा रहे हैं, कुछ न्यूज पे कुछ सस्ते दिखा रहे हैं। तो जो इंडिया के खिलौने हैं वो आपके सस्ते होंगे, लेकिन जो बाहर से मंगाया जाता है खिलौने वे महंगे होंगे। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। आप देखते हैं महंगा क्या क्या हो गया। चांदी पर कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी गई है, यानी कि आपकी चांदी महंगी हो जाएगी, चांदी सोना ये सारी चीजें क्या हो जाएगा, महंगा हो जाएगा। यानी कि अब आपके जेब पे खर्चा बढ़ने वाला है अगर आप शादीशुदा हैं तो, ठीक है। सिगरेट महंगे होने वाली, ये तो बहुत अच्छी बात किया गया कि सिगरेट को महंगा कर दिया। काफी लोग सुट्टा मारते रहते हैं, कहते हैं कि भैया माइंड रिफ्रेशर के रूप में काम करता है, तो माइंड रिफ्रेशर अब महंगा हो गया है कि अब माइंड रिफ्रेशर का इस्तेमाल करेंगे तो आपको पैसे तो खर्च करने पड़ेंगे। जो इलेक्ट्रिक किचन, जो किचन की इलेक्ट्रिक चिमनी होती थी उस पर टैक्स बढ़ा दिया गया है, यानी कि ये महंगा होने हो गया है। ये चीज गलत की है सरकार ने, इसे महंगा नहीं करना चाहिए था। इलेक्ट्रिक यानी कि आप प्यार करिए, जो भी आप किचन में जो चिमनी लगती है वो चीजें क्या हो गई है, अब महंगी हो गई है। आयातित खिलौने और जो साइकिल होंगे, यानी आयात किए हुए खिलौने और साइकिल क्या होंगे, अब महंगे हो जाएंगे। अब हम देखते हैं दो हजार केंद्रीय बजट 2023-24 एक नजर में क्या क्या चीजें हो गई है, पूरी चीजें एक बार हम पूरा समराइज कर लेते हैं। लगभग 9 वर्षों में क्या हुआ है आपका प्रति व्यक्ति आय दोगुनी से बढ़ करके कितना हो गया, 1.97 लाख रुपीज हो गया है। यानी कि अगर हम बात करते हैं 23-24 में क्या क्या हुआ है, तो पहले जो आपका 2003-4 तक देखा जाता था उस समय से बढ़कर के आय इसमें दोगुने से ज्यादा हो गया है, 1.97 लाख रुपीज आपका पर कैपिटा इनकम हो गया है। पिछले 9 वर्षों में भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार दुनिया में 10वीं से बढ़कर के 5वें स्थान पे आ चुका है। यानी कि भारत इस समय जीडीपी के आधार पे पिछले 9 वर्षों में जो जीडीपी के आधार पे 10वें स्थान पे था, अब वो 5वें स्थान पे आ चुका है। ये बहुत ही बेहतर हुआ है। ईपीएफओ की सदस्यता दोगुने से अधिक बढ़कर के 27 करोड़ हो गई है। इसके अलावा 2022 में आपको पता है कि इस समय यूपीआई जो है आपका, जैसे गूगल पे, फोन पे, पेटीएम इत्यादि इस्तेमाल करते हो, उसके माध्यम से यूपीआई के माध्यम से 126 लाख करोड़ के 74 करोड़ डिजिटल भुगतान हुए हैं। ये चौहत्तर सौ डिजिटल डिजिटल भुगतान हुए, चौहत्तर सौ करोड़, ये एक बड़ी बात है। यानी कि अब ये चीज दिखा रहा है कि जो पहले आप जाते थे और बैंक में अपना एक पर्चा लेकर के खड़े हो जाते थे, अब मैक्सिमम भुगतान कैसे हो रहा है, ऑनलाइन मोड में हो रहा है, जिससे कि लोगों का टाइम भी बच रहा है और काफी इससे बेनिफिट भी हो रहा है। और जो पहले फ्रॉड होते थे वह भी पहले से काफी कम हो गए हैं। स्वच्छ भारत मिशन के तहत ग्यारह दशमलव सात करोड़ घरेलू शौचालयों का निर्माण हुआ है। ये तो बात कहना पड़ेगा, ये आप कहाँ पर देखेंगे तो केवल पेपर मोड पे नहीं बल्कि आपका धरातलीय लेवल पे भी देखा गया है।
इस समय स्वच्छ भारत मिशन के तहत आप किसी भी गांव में चले जाइए, हर एक गांव में हर घर पे आपको शौचालय मिलेगा। वरना पहले लोग लोटा लेते थे, चले जाते थे घर से बाहर अपना करने के लिए, तो इन सब चीजों से छूट मिल जाएगा। उज्ज्वला योजना के तहत 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिए गए हैं। क्या उज्ज्वला योजना के तहत 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिए गए हैं? यह एक अच्छी बात है, जिससे होगा क्या कि जो पहले लकड़ियों से, कोयलों से खाना बनाते थे, तो उस समय जो महिलाएं होती थी उनको कोई ना कोई बीमारी होती थी और उससे पॉल्यूशन भी बढ़ रहा था। तो उज्ज्वला योजना के तहत एलपीजी कनेक्शन बांट दिए गए हैं, तो वे लोग अब गैसों पे खाना बनाएंगे, पॉल्यूशन कम होगा। लेकिन एक अलग बात है कि जो पहले सिलेंडर 400 का था वो 1100 का ले रहे हैं, तो इन्होंने अपनी योजना को तो दिखाया और उन्होंने 9.6 करोड़ लोगों को सिलेंडर भी बांटा, अब वो भरवा नहीं पा रहे, तो इसमें इनकी क्या गलती है बेचारा। ठीक है, अगला क्या हो जाएगा, 102 करोड़ व्यक्तियों का 220 करोड़ का कोविड टीकाकरण कराया गया है। 102 करोड़ व्यक्तियों को 220 करोड़ का क्या किया गया, कोविड टीका कराया गया है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 की शुरुआत हो गई है। पीएम सुरक्षा बीमा और पीएम जीवन ज्योति योजना के तहत कुल 44.6 करोड़ लोगों का बीमा कवर कराया गया है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। इतनी बड़ी संख्या में बीमा कवर कराया गया पीएम सुरक्षा बीमा और पीएम जीवन ज्योति योजना के तहत। आपको पता है कि योजना बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है, आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना, आपको याद होगा पीएम किसान सम्मान निधि योजना, जिसके तहत आपके जो किसान थे जिनको छह हजार रुपये सालाना मिल रहा था, उनकी संख्या अब वो बढ़ा करके आठ हजार रुपये सालाना कर दिया गया है। के तहत ग्यारह दशमलव चार करोड़ से अधिक किसानों को दो दशमलव दो लाख करोड़ रुपए का नगद हस्तांतरण हस्तांतरण किया गया है, जो कि अच्छी बात है। और इसमें देखा कि आपने काफी लोगों को इसका फायदा भी मिला है। तो ये था आपका बजट से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। आई होप आपको क्लासेस समझ में आई होगी। यदि कहीं कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के पूछ सकते हैं। और इसी के साथ आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना, आपको पता है कि ssc mts में इस बार बारह हजार से ज्यादा भर्ती आई हुई है और इसीलिए हमारा gyanxp चैनल और gyanxp टीम ने क्या किया है, आपके लिए ssc mts 2023 का बैच बिल्कुल फ्री कर दिया है। जैसे कि आप ऑफलाइन में पढ़ते थे बिल्कुल उसी तरीके से आप ऑनलाइन में पढ़ोगे, आप बिल्कुल फील नहीं होगा कि आप ऑनलाइन अपने किस पे मोबाइल फोन या फिर डेस्कटॉप पे बैठ करके देख रहे हो। इसके लिए आप हमारा हमारे एप्लीकेशन को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको फ्री टेस्ट सीरीज भी मिलने वाली है। यहाँ पे लाइव क्लास है, टेस्ट सीरीज, वीडियो और इसके साथ 150 प्लस ई नोट्स मिलेंगे, जो कि पूरी तरह से बिल्कुल और बिल्कुल क्या है, फ्री है। बस इसके लिए आपको हमारे एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा और वहां पे ssc mts 2023 आपको कोड डालना होगा और इस कोड के तहत क्या कर सकते हैं, आप हमारे फ्री फ्री बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको मैं टाइमिंग आपको हर क्लास में बताई जाती है, तो आप अगर आप mts को इस बार सिलेक्शन लेना चाहते हैं और तो बिल्कुल आप फ्री बैच को हमारे ज्वाइन कर सकते हैं। आपको पता है कि इस समय जितने भी चलाए जा रहे हैं हर जगह पेड बैच चलाया जा रहा है, लेकिन हम लोग उन बच्चों के लिए कि जो कि पेड कोर्सेज नहीं खरीद सकते हैं उनके लिए हम बिल्कुल फ्री कोर्स लेकर के आ रहे हैं। और इतनी हमारी गारंटी है कि आप एक से दो क्लास हमारी करके देखिए और अगर आपको लगे कि हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा फिर आप कहिएगा, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे सारे टीचर एक जो विषय विशेषज्ञ है, अपने सब्जेक्ट के एक्सपर्ट हैं, उन्हीं टीचरों को रखा गया है यहाँ पे आपकी क्लास के लिए, ठीक है। और एप्लीकेशन पे आपको हमेशा टेस्ट सीरीज मिल रही है, क्लास नोट्स मिलेंगे, क्लास वाइज टेस्ट होगा, चैप्टर वाइज टेस्ट होगा, तो ये सारे फायदे आपको एप्लीकेशन पे मिलेंगे। तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग और हमसे जुड़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा धन्यवाद।